तो गाइस स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। और सबसे पहले तो भाई यार आप सभी से सॉरी कहना चाहूंगा क्योंकि ये वीडियो मेरी कल आने वाली थी और कल घर में थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी, इसीलिए ये वीडियो आज आ रही है। तो इस चीज के लिए यार रियली रियली सॉरी। बाकी मजा इस वीडियो में उतना ही आने वाला है जितना कि कल आने वाला था, क्योंकि यहाँ पर आपने काफी कमाल कमाल के क्वेश्चंस पूछे हैं और इस वीडियो में मैं उन कमाल के क्वेश्चंस के जवाब देने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहला क्वेश्चन आया यहाँ पर रेसलिंग हिंदी यार्ड भाई की तरफ से, और इनका यहाँ पर एक क्वेश्चन नहीं है बल्कि इनके यहाँ पर मल्टीपल क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन है Roman Reigns के अलावा कौन पसंद है? तो भाई Roman Reigns के अलावा मुझे जॉन सीना काफी ज्यादा पसंद है और उनका भी मैं काफी बड़ा फैन हूँ। इनका दूसरा क्वेश्चन है भाई पढ़ाई कंप्लीट हो गया क्या आपका? हाँ भाई कह सकते हो, मतलब पढ़ाई चली रही है एक तरह से, क्योंकि भाई ट्वेल्थ मेरा हो चुका है और अभी मैं यहाँ पर ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। इनका थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर फेवरेट वुमेन सुपरस्टार कौन है? और ऐसा ही एक क्वेश्चन हमारे हेडशॉट गेमर भाई की तरफ से भी आया है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो यार मेरी फेवरेट फीमेल सुपरस्टार तो साशा बैंक्स हुआ करती थी, लेकिन वो wwe से जा चुकी हैं। पर प्रेजेंट टाइम में मैं यहाँ पर बैकी लिंच का काफी बड़ा फैन हूँ। इनका फोर्थ क्वेश्चन है फेवरेट एक्टर कौन है? तो भाई फेवरेट एक्टर तो यार बॉलीवुड में मुझे कोई पसंद ही नहीं है,
कंट्रोल।
लेकिन हाँ हॉलीवुड में मैं कह सकता हूँ भाई मैं रॉबर्ट डाउनी जूनियर का बहुत बड़ा फैन हूँ और उन्हें तो शायद आप जानते ही होंगे, उन्होंने आयरन मैन का कैरेक्टर कितने कमाल के ढंग से निभाया है। फिफ्थ क्वेश्चन में भाई इन्होंने यहाँ पर पिक करने को बोला है और रैंडी और एज में से तो भाई मैं रैंडी ऑर्टन को पिक करूंगा। इसके बाद गोल्डबर्ग और ब्रॉक लेसनर में से तो मैं भाई ब्रॉक को ही पिक करूंगा। इसके बाद जॉन सीना और रोमन, तो भाई मैं रोमन को पिक करूंगा। सेथ रॉलिंस और डीन एम्ब्रोस, तो भाई मैं यहाँ पर सेथ रॉलिंस को पिक करूंगा। शार्लेट फ्लेयर और बैकी लिंच में से मैं यहाँ पर बैकी लिंच को पिक करूंगा। साशा बैंक्स और बेली में से मैं यहाँ पर भाई साशा बैंक्स को पिक करूंगा। सिक्स क्वेश्चन में इन्होंने पूछा भाई रैंडी ऑर्टन का रिटर्न होगा? तो भाई जरूर होगा, लेकिन अभी यार ये कह नहीं सकते कि रिटर्न कब होगा, लेकिन हाँ इतना तो पता है कि यार रैंडी ऑर्टन वापस जरूर आएंगे। पर ये हो सकता है कि उन्हें थोड़ा सा टाइम लगे, क्योंकि उनके फादर ने कहा था कि उन्हें थोड़ा सा टाइम लगेगा, या फिर शायद वो रेसलिंग कर भी पाए या फिर ना कर पाए। तो ऐसे में तो भाई मैं खुद भी यही चाहूंगा कि यार वो जल्दी से जल्द वापस आ जाए और भाई रैंडी ऑर्टन हमें टेलीविजन पर जल्दी से जल्द देखने को मिले। सेवंथ क्वेश्चन है भाई एडम कोल wwe में वापस आ सकता है? तो एडम कोल के बारे में भाई ज्यादा कुछ मुझे तो नहीं पता, लेकिन हाँ शायद बीच में अपडेट्स आए थे कि वो वापस आएंगे, तो हो सकता है शायद से वो वापस आ भी जाए, लेकिन इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। एंड में लिखते हैं भाई बहुत सारा पूछ लिया, thank you bro इतने अच्छे वीडियो बनाने के लिए, रोमन की तरह आप भी गोट हो। तो भाई थैंक यू सो मच यार, आपने इतना कुछ कहा। और आपका भी थैंक यू भाई, आप रेगुलर कमेंट करते हो भाई, सपोर्ट करते हो यार, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू भाई। तो गाइज अब बढ़ लेते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आया रेंस रेलेवेंस की तरफ से। इनका पूछना है कि भाई फेस रिवील कब करोगे, by the way love from UP. तो सपोर्ट के लिए थैंक यू भाई। और फेस रिवील का तो यार ऐसा है कि भाई शायद हंड्रेड के पे करूंगा, क्योंकि तब थोड़ी सी ऑडियंस भी हो जाएगी और करने में भाई मजा भी आएगा। बाकी देखते हैं यार कब तक क्या कुछ होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया आनंद कुमार की तरफ से, जिनका कहना है कि रोमन और ब्रॉक में ज्यादा बड़ा ड्रॉ कौन होगा अगर रोमन ऐसे दस साल और रेसलिंग करते हैं। तो भाई पहली तो ये चीज यार कि मैं यहाँ पर ना रोमन को कहूंगा ना ही ब्रॉक को कहूंगा, क्योंकि भाई दोनों ही सुपरस्टार अपने अपने लेवल के टॉप स्टार हैं। ब्रॉक का भी आप देखोगे भाई एक एरा था जब उन्हें कोई भी टच नहीं कर पाता था भाई, ऐसे बंदे थे।
ऐसे बीस्ट थे। आज के टाइम में भले wwe ने उनकी बुकिंग खराब कर दी हो, लेकिन भाई शुरू शुरू में जब वो wwe में आए थे तो काफी कमाल के परफॉर्मर थे। तो भाई मैं दोनों सुपरस्टार को एक दूसरे से कंपेयर नहीं करना चाहूंगा, क्योंकि बीस्ट अपनी जगह बेस्ट है और ट्राइबल चीफ अपनी जगह बेस्ट है। ना ही Roman Reigns कभी बीस्ट बन पाएंगे और ना ही ब्रॉक लेसनर कभी ट्राइबल चीफ बन पाएंगे, तो अपने जगह पर दोनों ही बेस्ट है। अगली चीज यहाँ पर आई है रिन शॉट हनान भाई की तरफ से। इनका कहना है कि Brock versus Roman Reigns match एक और होना चाहिए भाई। तो यार हाँ, मैच तो एक बार और होना चाहिए, क्योंकि भाई ये दोनों जब आपस में टकराते हैं तो भाई वो ब्लॉकबस्टर होता है। लेकिन पर्सनली मैं ये चाहता हूँ कि अभी इनका मैच ना हो, क्योंकि अभी हम इनके काफी सारे मैचेस ऑलरेडी देख चुके हैं। हाँ, थोड़ा टाइम बाद हो जाए, और शायद मुझे भी ऐसे लगता है कि इनका मैच थोड़े टाइम बाद होगा, लेकिन फिलहाल ऐसे अभी कोई भी चांसेस नहीं है। तो यार अगला क्वेश्चन यहाँ पर है स्मार्टी प्लेज की तरफ से। इनका कहना है भाई शादी कब कर रहे हो, प्लीज पिक my question. यार शादी कर लेंगे, बिल्कुल कर लेंगे भाई, भाभी तो ढूंढो अपने लिए।
हाँ। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, नहीं।
अरे अरे मजाक कर रहा हूँ भाई, अभी तो यार उम्र ही क्या है भाई, छोटा बच्चा हूँ यार, उम्र होगी तो कर लेंगे शादी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया यहाँ पर उसी की तरफ से। इनका कहना है क्या Roman Reigns उसोस के अंकल हैं? तो हाँ भाई, अगर आपको नहीं पता तो Roman Reigns असल में दी उसोस के अंकल हैं। तो इस पर मैंने एक शॉर्ट भी बनाई है और अगर आप इसके बारे में ज्यादा जाना चाहते हैं तो आप वो शॉर्ट देख सकते हैं। वहां पर मैंने दी उसोस का स्टेटमेंट भी दिखाया जहां पर वो कह रहे हैं कि Roman Reigns उनके अंकल है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आया किंग गेमर्स की तरफ से और इन्होंने भी यहाँ पर तीन क्वेश्चन पूछे हैं। पहला क्वेश्चन है भाई Bray Wyatt uncle Howdy Randy Orton का रिटर्न कब होगा? तो भाई Bray Wyatt और अंकल हाउडी का रिटर्न तो हमें काफी जल्दी देखने को मिलेगा, ऐसे एक अपडेट भी आई थी और अपडेट का कहना है कि हमें समर स्लैम में शायद बॉबी लेस्ली और Bray Wyatt का वही मैच देखने को मिलेगा जो कि शायद हमें रेसलमेनिया में देखने को मिलने वाला था। बाकी Bray Wyatt की तो काफी जल्दी वापसी होने वाली है, लेकिन रैंडी ऑर्टन का भी मैंने बता दिया है, वो आप पीछे जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है भाई Seth Rollins versus Roman Reigns का मैच हो सकता है विनर टेक ऑल। तो भाई इस क्वेश्चन का आंसर मैं लास्ट में दूंगा क्योंकि ये क्वेश्चन कई लोगों की तरफ से आया है। बाकी इनका अगला क्वेश्चन है भाई फेस रिवील कब करोगे? तो भाई इसका भी जवाब मैं दे चुका हूँ। इसके बाद ही लिखते हैं जय श्री राम, तो जय श्री राम भाई। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया हर्ष प्रताप सिंह की तरफ से। इनका पहला क्वेश्चन है what is your best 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 friend name, first second and third bro. तो भाई बेस्ट फ्रेंड तो क्या ही बताऊं यार, क्योंकि भाई मेरे सारे ही बेस्ट फ्रेंड्स हैं और लड़कों में ऐसे होता है ना कि भाई जितने फ्रेंड्स होते हैं सारे भाई होते हैं यार, तो मतलब सारे बेस्ट फ्रेंड है भाई। इनका दूसरा क्वेश्चन है कि भाई Roman Reigns का फेस टर्न कब होगा? तो भाई Roman Reigns का फेस टर्न हमें काफी जल्दी देखने को मिलेगा, जैसे Bloodline टूटेगी शायद उसके बाद कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से Roman Reigns का फेस टर्न हो। और रिसेंटली डेव मेल्टजर की तरफ से भी ये रिपोर्ट आई थी कि Roman Reigns भी धीरे धीरे अपने बेबी फेस टर्न की तरफ बढ़ रहे हैं, तो उनका बेबी फेस टर्न हमें काफी जल्दी देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया रजमीत सरोज भाई, अगर मैं गलत पढ़ रहा हूँ तो यार भाई माफ करना। इनका क्वेश्चन है भाई क्या शील्ड और Bloodline का मैच हो सकता है? तो भाई देखो यार, वैसे तो wwe में कुछ भी मना नहीं कर सकते, लेकिन ये मैच पर्सनली कहूँ तो यार मुझे नहीं लगता, क्योंकि Bloodline तो चलो हम एक बार के लिए मान भी लें कि अभी wwe में ही है, लेकिन The Shield का फिर से रियूनाइट होना काफी ज्यादा मुश्किल है। डीन एम्ब्रोस फिलहाल ए में और वहां पर उनकी काफी लंबी चौड़ी डील है। और सेथ रॉलिंस ने भी अपने इंटरव्यू में ये कहा था कि अगर कभी डीन एम्ब्रोस wwe में वापस भी आते हैं तब भी The Shield का रियूनियन काफी ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि अब ये तीनों सुपरस्टार काफी बड़े सुपरस्टार बन चुके हैं और ये अपने अपने लाइन की तरफ बढ़ चुके हैं। तो ऐसे में The Shield का रियूनियन होना काफी ज्यादा मुश्किल है। बाकी ऐसे wwe में हम कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं कह सकते, कुछ भी हो सकता है। तो अगर उम्मीद है तो भाई क्या पता ये मैच हो भी जाए। तो अब बढ़ लेते हैं हमारे फाइनल क्वेश्चन की तरफ, जो कि गोलू एस भाई की तरफ से आया है। इनका कहना है ब्रो क्या Seth Rollins versus Roman winner take all हो सकता है? और इनका दूसरा क्वेश्चन है क्या Roman Reigns फिर से DOUBLE CHAMPION बनेंगे? और यही क्वेश्चन कई और लोगों ने भी पूछा, तो भाई इसका जवाब मैं यहाँ पर दे ही देता हूँ। तो यार मैं अगर अपना ओपिनियन दूं तो मुझे लगता है यहाँ पर Roman Reigns versus Seth Rollins कभी भी विनर टेक ऑल मैच होगा। हाँ, कभी ये हो सकता है कि कभी आगे जाकर सेथ रॉलिंस अपनी चैंपियनशिप हार जाए, तब उनका Roman Reigns के साथ मैच हो सकता है, और वो भी अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। लेकिन ऐसा मुझे नहीं लगता कि विनर टेक ऑल होगा, क्योंकि भाई wwe पहले इतना बड़ा सीन कर चुके हैं। हमने ब्रॉक लेसनर और रोमन के केस में ही देखा, रोमन को दोनों टाइटल दे दी गई थी और फिर टाइटल लेना काफी ज्यादा मुश्किल हो गया था। और ऐसे में इस बार WWE World Heavyweight Championship Raw के लिए लेकर आई है और अब अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप स्मैकडाउन की हो चुकी है। तो ऐसे में काफी ज्यादा मुश्किल है कि wwe इन दोनों टाइटल्स को किसी एक ही बंदे को फिर से थमा देगी। हम देख ही रहे हैं वो Roman Reigns से टाइटल नहीं ले पाए और काफी ज्यादा मुश्किल हो गया था, इसीलिए उन्हें एक नई टाइटल लानी पड़ी। तो ये काफी ज्यादा मुश्किल लगता है मुझे। बाकी हाँ, सेथ रॉलिंस और Roman Reigns का वैसा हमें मैच देखने को मिल सकता है। और हाँ, शायद सर्वाइवर सीरीज में क्या पता हमें चैंपियन वर्सेस चैंपियन मैच देखने को मिल जाए, लेकिन वो मैच टाइटल के लिए नहीं होगा। और ऐसे में फिलहाल अभी Roman Reigns world heavyweight champion बनेंगे, ये तो काफी ज्यादा मुश्किल है। तो गाइज ये थे आपके कुछ क्वेश्चन जिनके मैंने जवाब दिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना आपके हिसाब से क्या wwe में कभी Bloodline vs The Shield का मैच हो सकता है। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।